Hello friends,
welcome back to Darpan boutique.
तो कैसे हैं आप सभी?
आज हम आपको बताने वाले हैं दीदी का दिवाली स्पेशल आउटफिट।
ये कुछ ऐसा लगने वाला है जिसमें हम चौड़ा सा बॉर्डर देंगे और बहुत सारा इसमें घेर भी रहने वाला है।
और इस ड्रेस में हमारी दो चीज़ें रहने वाली हैं। सबसे पहले ऊपर की कोटी और नीचे का लहंगा। और लहंगा आज डिज़ाइन करेंगे, कोटी करेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में डिज़ाइन।
तो चलिए फ्रेंड्स, करते हैं इसकी कटिंग करना स्टार्ट।
फ्रेंड्स, इस ड्रेस को बनाने के लिए हमें चाहिए सिर्फ दो मेजरमेंट। तो दो मेजरमेंट क्या क्या लेना है वो मैं आपको लेके बता देती हूँ, ताकि आप लोग भी अपने अपने नाप का लहंगा बनाना सीख जाएं। तो सबसे पहले आपको जहाँ से भी लहंगा पहनना है वहीं से इंची टेप को रख लेना है। तो दीदी पहनेंगी अपना लहंगा यहाँ से, तो यहीं से आपको जाना है पूरे नीचे तक। तो अभी इनको लहंगा आ रहा है 40 इंच का। अगर इनको हील पहनना है तो ये थोड़े से ऊंची हो जाएंगी। तो दीदी को इतनी हील पहनना है तो अब लेंथ आ रही है 41 इंच। तो हम कटिंग करेंगे 41 इंच की। इसके बाद आपको दूसरा मेजरमेंट चाहिए कमर का। तो जहाँ से भी लहंगा पहनना है वहीं से हमें कमर को नाप लेना है। हमारी कमर आ रही है 30 इंच, 30 इंच। तो एक हो गई लंबाई, दूसरी हो गई कमर। लंबाई हो गई हमारी 41 इंच की, मतलब 41 इंच, और कमर हो गई हमारी 30 इंच, मतलब 30 इंच। तो दो मेजरमेंट लेने के साथ ही हम कटिंग करना स्टार्ट करते हैं।
फ्रेंड्स, इस ड्रेस को बनाने के लिए हमने फैब्रिक लिया है Organza fabric. Organza fabric की जो लंबाई है वो है साढ़े चार मीटर और इसकी जो चौड़ाई है वो है 44 इंच की। अस्तर के लिए लिया है हमने क्रेप फैब्रिक। अस्तर की जो लंबाई है वो है साढ़े चार मीटर और इसकी जो चौड़ाई है वो है 40 इंच। और इसमें हम ये लेसेस यूज करने वाले हैं। अस्तर के कपड़े को हमने सिंगल करके लिया है, दोनों कोने मिलाकर इसको डबल कर लेंगे। अब इन दोनों कोने को पकड़ेंगे और एक बार और फोल्ड कर लेंगे, तो ये हो जाएगा हमारा 4 फोल्ड। अब ये वाला हिस्सा हमारा बंद वाला हिस्सा है और ये वाला हिस्सा हमारा खुला वाला हिस्सा है। ये है हमारा किनारी वाला हिस्सा, दोनों साइड का, उस साइड का भी और इस साइड का भी। तो यहाँ से लगाना है हमें कमर का निशान। तो यहाँ पर आई है हमारी लहंगे की कमर। कमर हमारी 30 इंच की है, इसमें हमें 4 इंच लूजिंग ऐड करना है। तो 4 इंच लूजिंग क्यों ऐड कर रहे हैं हम? क्योंकि हम इसे बनाएंगे कमर बंद वाला, इसलिए हम इसमें 4 इंच लूजिंग ऐड कर रहे हैं और वो बैठने उठने में कंफर्टेबल भी रहे इसीलिए। तो 30 कमर है, 4 इंच लूजिंग ऐड करेंगे तो हो जाएगा 34 इंच। 34 का हमें चौथाई भाग करना है। अब चौथाई भाग हम क्यों कर रहे हैं? क्योंकि ये जो हमारा कपड़ा है ये हमारा 4 फोल्ड में रखा हुआ है, इसलिए हमको इसको 4 से इसे डिवाइड कर देंगे तो आ जाएगा हमारा 8.5 इंच। तो यहाँ से लेके यहाँ तक हमें 8.5 इंच का कपड़ा चाहिए। तो 8.5 का हमें आधा कर लेना है। ऐसे करके आप इंची टेप को पलट के कर लीजिए। तो ये आ गया हमारा 4.25 इंच। तो यहाँ से इतना तो हमारा सिलाई में दबेगा, ये किनारी जितना तो हमारा सिलाई में दब जाएगा। अब यहाँ से रखिए आप 4.25 इंच पर, तो यहाँ से 4.25 पर निशान लगाइए। फिर इसके बाद यहाँ से इंची टेप को रखना है और यहाँ से भी 4.25 पर निशान लगाना है और एक बीच से ऐसे गोलाई करके इसको मिला लीजिए। अब आप इसे एक बार नाप कर भी देख लीजिए। यहाँ पर आ रहा है हमारा 8 इंच, तो हमें चाहिए 8.5 इंच, तो इसलिए हमको आधा इंच और नीचे निशान लगा लेना है। अब जो निशान हमने बाद में लगाया है इसी निशान पर से कटिंग कर देंगे।
कमर तो हमारी कटिंग हो गई है, अब लगाना है हमको लंबाई का निशान। तो हमारा जो लहंगा है उसकी लंबाई है 41 इंच की। 41 इंच में से हमें डेढ़ इंच का इसमें नेफा लगाना है। तो यहाँ से हमें इंची टेप को रखना है और डेढ़ इंच यहाँ पर छोड़ देना है और यहाँ पर हमारा इतना सिलाई में दबेगा, तो आधे इंच हमारा सिलाई में दब जाएगा। तो अब आपको यहाँ से डेढ़ इंच छोड़ना है, यहाँ से डेढ़ इंच छोड़ा और इकतालीस इंच पर निशान लगाना है। तो ये तो हमारी पूरी लंबाई हो गई। इकतालीस पर हमने निशान लगा लिया है और इकतालीस पर ही हमने निशान क्यों लगाया है, बढ़ाया क्यों नहीं है, क्योंकि ये अस्तर है। अगर हम ज्यादा बढ़ा देते हैं तो फिर हमारा अस्तर बाहर लटकेगा। अब यहाँ से इंची टेप को रख लेंगे और इसको नाप कर देख लेंगे। ये आ रहा है हमारा चालीस इंच का। अब चालीस चालीस पर निशान लगा लेना है। और अब यहाँ पर आने के बाद ये जो हमारा तिरछा वाला एरिया आ जाता है, यहाँ पर आपको एक इंच कम रखना है, उनचालीस इंच रखना है, क्योंकि ये वाला हिस्सा बहुत ज़्यादा ओरेब हो जाता है, इसकी वजह से ये बहुत ज़्यादा बाद में लटकता है, इसलिए इसको हमें थोड़ा सा कम रखना है। यहाँ पर भी उनचालीस पर निशान लगाएंगे। अब थोड़े से आगे चलेंगे तो चालीस पर निशान लगाएंगे। यहाँ पर हमारा साढ़े पैंतीस इंच आ रहा है, तो यहाँ पर हमारी छोटी सी कली डलेगी, जिससे ये हमारी लंबाई बराबर हो जाएगी। फ्रेंड्स, आपको स्पेशली यहाँ से ध्यान रखना है कि ये जो ओरेब वाला हिस्सा है इसको थोड़ा सा कम कटिंग करना है, क्योंकि ज़्यादातर हमारे पास कमेंट आते हैं कि अम्ब्रेला कुछ भी बनाते हैं, फ्रॉक बनाया या लहंगा बनाया, अम्ब्रेला कोई भी ड्रेस बनाते हैं तो वो बीच से लटकती क्यों है, लटक लटक के वो बड़ी हो जाती है, इसलिए आपको पहले ही एक इंच कम रख लेना है, तो जब वो लटकेगी तो बाद में वो सही हो जाएगी। अब इसी निशान पर से कटिंग करेंगे। इतनी हमारी कटिंग हो गई है। अब ये जो साइड से फैब्रिक बचा हुआ है इसको उठा लेना है। अब ये वाली कलियां हमने ली हैं और इनको यहाँ पर लाकर रख लेना है और इसको इसके ऊपर रख देना है। आधे इंच हमने इनको चढ़ा दिया है। ये वाला एक हिस्सा हमारा खुला हुआ है और ये वाला हमारा बंद है, तो इसको थोड़ा सा बाहर निकाल लेंगे। यहाँ पर हमको सिलाई लगा के इसको बंद कर लेना है। अब यहाँ से रखना है आपको, इतना हमने इसको छोड़ दिया है, नीचे वाले को नहीं छोड़ा है, इस वाले को के लिए छोड़ा है। अब यहाँ से लगाएंगे हम लंबाई का निशान, तो वहां से वहां तक हमारी लंबाई आ रही थी चालीस इंच, तो इसकी भी हमें चालीस इंच चाहिए। चालीस पर निशान लगाएंगे, इसको यहीं से मिला लेंगे। अब इसी निशान पर से कटिंग करेंगे। ये कलियां आके हमारी यहाँ पर ज्वाइंट हो जाएंगी। अस्तर की हमारी कटिंग हो गई है। अब लेंगे हम मेन फैब्रिक। अब हमने ले लिया है अपना ऑर्गेन्जा वाला फैब्रिक, इसको भी फोर फोल्ड करके रख लेना है जैसे हमने अस्तर को किया था। इस कपड़े को भी हमने फोर फोल्ड करके रख लिया है। अब हम अपना अस्तर लेंगे, अस्तर को इसके ऊपर रख लेंगे। अस्तर को हमने इसके ऊपर अच्छे से बिछा कर रख लिया है और हमने अपनी कलियां भी रख ली हैं। अब इसी के बराबरी से कटिंग कर लेना है यहाँ से, और नीचे जो घेर है हमारा, घेर के पास हमें एक इंच कपड़ा एक्स्ट्रा रखना है, क्योंकि अस्तर हमने 41 इंच का फिक्स रख लिया था क्योंकि ये अस्तर था। अब जो मेन फैब्रिक है उसे हमें नीचे से फोल्ड करना पड़ेगा, इसलिए एक इंच इसको बड़ा रखेंगे।
अब ये जो साइड का फैब्रिक बचा है इसको लेंगे, इस साइड घुमाएंगे इसको और यहाँ पर नीचे रखेंगे। जैसे हमने इसकी कलियां कटिंग की है वैसे ही इसकी भी कटिंग करना है। अब इसको भी रख देंगे वापस से। लंबाई के हिसाब से हमने इसके निशान लगा लिए और अब हम इसकी कटिंग कर रहे हैं। अब ये वाली कलियां भी हमारी यहाँ पर ज्वाइंट हो जाएंगी। लहंगे का घेर तो हमारा कटिंग हो गया है। अब हमें यहाँ पर सेंटर में कट लगा लेना है, इसमें भी और इसमें भी, दोनों में ही। अब ये जो नीचे से हमारा फैब्रिक बचा है इसमें से निकालेंगे हम नेफे की पट्टी। तो हमें नेफे की पट्टी निकालना है। डेढ़ इंच की हमें बनकर तैयार चाहिए, तो हमें डेढ़ ऊपर का और डेढ़ अंदर का तो हो जाएगा हमारा तीन इंच, और आधे आधे इंच सिलाई में दबने का एक इंच ये मिला लेंगे तो हो जाएगा हमारा चार इंच का। तो चार इंच का हमें नेफा निकालना है। चौड़ाई में रखना है हमें इसको चार इंच और लंबाई में रखेंगे हम कमर के बराबर का। ये फैब्रिक हमारा डबल में है तो इसको यहाँ से एक बार और पलट देंगे तो ये होगा हमारा फोर फोल्ड में। अब इसके, अब ये जो हमारी कमर है इसकी बराबरी से इसको नाप कर देख लेंगे। ये देखिए, ये इतना हमने जो फोल्ड किया है ये हमारा सही आ जाएगा। अब यहीं से कटिंग कर देंगे। अब यहाँ पर हमारा थोड़ा सा कम पड़ रहा है तो यहाँ पर एक तिरछा जोड़ लगा देंगे ऐसे करके। ये कट गया हमारा तिरछा जोड़। ये यहाँ पर हम ज्वाइन कर लेंगे तो हमारा ये होगा है नेफा। अब इसका हम मेन फैब्रिक भी निकाल लेते हैं। ये हमने अपना मेन फैब्रिक ले लिया है, इसी के ऊपर दोनों पट्टियां जमा कर रख ली हैं। अब इसी के बराबरी से कटिंग कर लेंगे। दोनों पट्टी हमारी निकल गई हैं, नेफिक पट्टी हमारी निकल गई है, ये हमारी यहाँ पर ज्वाइंट हो जाएगी। इसी के साथ हमारे पूरे लहंगे की कटिंग कंप्लीट हो गई है। अगर आपको ये पसंद आ रहा है लहंगा तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए। और ये सारी लेसेस हमारी इस लहंगे में लगने वाली हैं, तो चलिए करते हैं इसकी स्टिचिंग करना स्टार्ट।
तो सबसे पहले हमें इसमें ये जो कलियां हैं इनको अटैच करना है। ये हमारे पास अस्तर की दो कलियां हैं, तो इसको हमें बीच में से सिलाई लगा देना है। पहले तो अस्तर की भी और Organza fabric की, दोनों की कली में सिलाई लगा देंगे। तो अस्तर पे और Organza fabric दोनों की कली को हमने बीच में ज्वाइन कर दिया है। अब इसको हमें लेना है और यहाँ से इस वाली कली को इस साइड रख देना है। अब अस्तर के दो पार्ट लेंगे, दो पार्ट लेंगे और यहाँ से इसको ओपन कर लेंगे। दो पार्ट को ओपन करने के बाद यहाँ से एक पार्ट को हटाना है और इसमें से एक कली ले लेना है। एक कली लेंगे और यहाँ पर रख देंगे। अब यहाँ से लेके पूरे यहाँ तक सिलाई लगा देंगे और इस वाले पार्ट को हमने इस साइड पलट दिया था, तो इस वाली कली को लेना है और इसको इसके ऊपर रख देना है। अब यहाँ से लेके यहाँ तक इसमें भी सिलाई लगा देंगे। यहाँ से लेके पूरे यहाँ तक और यहाँ से लेके यहाँ तक कली को हमने अटैच कर दिया है। तो देखिए बढ़िया सी गोलाई इसकी हमारी आ गई है। तो अस्तर की कलियां तो हमने अटैच कर दी हैं। अब अस्तर को कर देना है साइड में और Organza fabric को भी खोल के हम सीधा कर लेंगे।
इसमें से भी एक पार्ट को हटा देना है, एक कली लेंगे, यहाँ पर रख देंगे और यहाँ से लेके यहाँ तक सिलाई लगाकर इसको अटैच कर देंगे। दूसरी वाली कली लेना है, इसके ऊपर रख देना है, यहाँ से लेके यहाँ तक सिलाई लगाकर इसको इसमें अटैच कर देंगे। यहाँ से लेके यहाँ तक और यहाँ से लेके यहाँ तक सिलाई लगाकर इसकी कलियाँ भी हमने अटैच कर दी हैं। इन पर यहाँ पर नाखून लगा देना है, ये देखिए इस तरह से। बाद में हम इसको प्रेस से जमा देंगे, अभी तो नाखून लगा के जमा लेते हैं। तो कलियां भी हमारी अटैच हो चुकी हैं। अब हमने इनको डबल तो पहले से ही कर रखा है, इसको यहाँ से ऐसे एक साइड से मिला देना है किनारी से किनारी, और इस तरह से इसको अच्छे से जमा लेंगे एक के ऊपर एक, और यहाँ से लेके पूरे यहाँ तक सिलाई लगाकर एक साइड की हम फिटिंग कर देंगे इसकी। यहाँ से लेके पूरे यहाँ तक हमने सिलाई लगा दी है। तो लहंगे की एक साइड की फिटिंग हमारी ऑर्गेन्जा वाले फैब्रिक की हो चुकी है। ये देखिए इस टाइप से ये आ जाएगा। अभी इसको साइड में करते हैं, अस्तर को ले लेते हैं। अस्तर का भी हमें एक पार्ट लेना है और अस्तर में भी यहाँ से लेके पूरे यहाँ तक सिलाई लगाकर इसकी भी हम एक साइड की फिटिंग कर देंगे। यहाँ से लेके यहाँ तक सिलाई लगाकर इसकी भी हमने फिटिंग कर दी है। अब इन दोनों किनारे को पकड़ना है और यहाँ से इसको ओपन कर देना है। इस टाइप से हम इसको रख लेंगे। अब लेंगे हम अपना ऑर्गेन्जा वाला फैब्रिक, इसके भी कमर वाले पार्ट को लेना है और यहाँ पर इस तरह से इसके ऊपर रख देना है। सिलाई से हमें सिलाई को मिला देना है। यहाँ पर ये वाली सिलाई और ये वाली सिलाई आपस में यहाँ पर मिल जाना चाहिए। अब यहाँ से लेके पूरे यहाँ तक कच्ची सिलाई लगाकर इस कमर को इसमें अटैच कर देंगे। यहाँ से लेके यहाँ तक अस्तर को और Organza fabric को हमने अटैच कर दिया है। अब हमें इसमें लगाना है नेफा, तो ले लेते हैं अपने नेफे की पट्टी। इसमें ये छोटी छोटी सी कलियां हमने कट की थी, तो इनको अटैच कर लेते हैं पहले तो। तो इस वाली कली को हम इस साइड और इस वाली कली को हम इस साइड अटैच कर देंगे। इसको हमने अटैच कर दिया है। अब ये जो Organza fabric है इसको हमें इसके ऊपर रख देना है और यहाँ से लेके यहाँ तक इसको कच्ची सिलाई लगाकर इसको इसमें अटैच कर देंगे और इस वाले फैब्रिक को इस वाली पट्टी में अटैच कर देंगे। दोनों पट्टियों में हमने Organza fabric को भी अटैच कर दिया है। अब इसको हमें यहाँ से इसके ऊपर मिला देना है और इसको यहाँ बीच में से भी अटैच कर देंगे। अब ये जो हमने पट्टी रेडी की है इसको लेना है, यहाँ बीच वाली सिलाई से इसको मिला देंगे और इस तरह से इसको अटैच करना है हमें। इस वाली पट्टी को इस साइड से और इस वाली पट्टी को इस साइड से, ताकि हमारी ये वाली जो सिलाई है ये वाली सिलाई सेंटर में ही आए। इस वाली पट्टी को हमें इस साइड से इस तरह से अटैच कर देना है। यहाँ से लेके यहाँ तक सिलाई लगाकर नेफे की पट्टी को हमने इसमें अटैच कर दिया है। अब हम इसको यहाँ से पहले फोल्ड कर लेंगे, इसके बाद फिटिंग करेंगे। जितनी भी नेफे की पट्टी एक्स्ट्रा है उसको हम कटिंग कर देंगे। इसके बाद इसको हमें फोल्ड कर देना है, ये एक और ये दो पलटी में। हमने यहाँ से लेके यहाँ तक एक इंच नीचे तक इसको एक्स्ट्रा फोल्ड किया है। इसी तरह से हमने इस साइड वाला भी फोल्ड कर दिया है। अब हमें यहाँ से इसको पहले आधे इंच और इसके बाद पूरा यहाँ तक इसको फोल्ड कर इसमें नेफा बनाना है। और ये जो हम इसके ऊपर सिलाई लगाएंगे वो सिलाई हमारी इसके ऊपर यहाँ पर आना चाहिए।
और ये जो अभी हम नेफे की सिलाई लगा रहे हैं, ये हमने जो इसको अटैच करने की सिलाई लगाई थी ना, इस सिलाई के बिल्कुल बगल में आना चाहिए ये वाली सिलाई। हमें ये वाली सिलाई यहाँ से दिखना चाहिए, तभी हमारी ये वाली जो ऊपर वाली सिलाई है वो परफेक्ट आएगी। पूरा नेफा हमारा बन चुका है। सिलाई भी देखिए बढ़िया हमने फिनिशिंग से लगा दी है। इसी तरह से आपको भी लगा लेना है। तो अब हमें इसको यहाँ से इस तरह से दोनों कॉर्नर्स को मिला देना है, यहाँ से लेके पूरे यहाँ तक। ये जो हमने नेफा बनाया इससे बस इतना सा हमें खुला रखना है, क्योंकि ये नेफे की सिलाई से कमर हमारी अच्छे से अंदर चली आए, मतलब ये फिटिंग में सही आ जाए हमें। इसके बाद अब हम इसकी यहाँ से फिटिंग करेंगे। तो पहले तो हमें ये वाला Organza fabric और ये वाला Organza fabric दोनों को इस तरह से मिलाना है और इसको इस तरह से रखना है और यहाँ से लेके पूरे यहाँ तक सिलाई लगाकर इसकी फिटिंग कर देंगे। यहाँ से ऐसे बराबर मिलाया और ये यहाँ से ऐसे पकड़ लेना है हमको दोनों फैब्रिक को। तो इस वाले Organza वाले फैब्रिक की फिटिंग तो हमने कर दी। अब यहीं से हमें इस वाले को भी साथ में ले लेना है, इसको, इसको और इसको, चारों को इस तरह से ऐसे मिला के चारों को साथ में पकड़ लेंगे। बस नेफे से आधे इंच नीचे से हम फिटिंग लगाना स्टार्ट कर देंगे। अब यहाँ से हमें अस्तर को इस तरह से रख लेना है, ये देखिए Organza fabric को इस तरह से रख लेना है और अस्तर को अस्तर से मिला देना है। अभी ये देखिए Organza जो फैब्रिक है वो हमारा यहाँ से छूट गया है और सिर्फ अस्तर की फिटिंग हम नीचे तक कर देंगे। तो यहाँ से लेके यहाँ तक सिलाई लगाकर इस साइड की और इस साइड की दोनों की फिटिंग हमारी हो चुकी है। तो ऊपर ऊपर वाला लहंगा हमारा पूरा कंप्लीट हो चुका है। अब इसकी हमें लेंथ चेक करनी है, क्योंकि देखिए फ्रेंड्स पहले से ही हमारा ये बढ़ चुका है। हम लोगों ने कम तो रख ही लिया था लेकिन फिर भी ये बढ़ गया है। तो इसकी हमें लेंथ थोड़ी सी कट कर लेना है। तो अस्तर की पहले हम चेक कर लेते हैं, फिर Organza की चेक करेंगे। तो इसको हमें इस तरह से पहले मिला देना है और इधर पे मिलाकर इस तरह से रखेंगे। तो फ्रेंड्स इसको अस्तर को हमने अच्छे से जमा कर रख लिया है और Organza fabric को ऊपर साइड निकाल दिया है नेफे के पास से। ये देखिए कुछ इस तरह से। अब हमने इसको यहाँ से जब अच्छे से रखा है तो इसकी लेंथ चेक कर लेते हैं। दोनों नेफे को इस तरह से ऐसे आपस में मिलाएंगे, यहाँ पर इंची टेप को रख लेंगे और इसकी लेंथ आ रही है हमारी 41 इंच की। अलग-अलग जगह से मेज़र कर लेंगे, यहाँ से भी 41 इंच आ रही है और यहाँ से देखा जाए तो यहाँ से भी 41 आ रही है और यहाँ से तो 42 हो गई है। और यहाँ से और देख लेते हैं, यहाँ से भी 41 आ रही है। तो यहाँ से हमें थोड़ी ज़्यादा कटिंग करना पड़ेगी।
यहीं से ये थोड़ा ज़्यादा बड़ा था इसलिए हम इसको थोड़ा ज़्यादा ले लेंगे। तो इस अस्तर की कटिंग तो हमारी हो चुकी है। अब अस्तर को हम यहाँ से हटा देंगे और खोल के सिंगल कर लेंगे। और एक साइड से हमें स्टार्ट करना है, इसको फोल्ड करना है, एक और ये दो, दो पलटी में हम इसको फोल्ड करते जाएंगे और यहाँ से लेके पूरे यहाँ तक के घेर को हम फोल्ड कर देंगे। ये एक और ये दो। पूरे घेर को हमने डबल पलटी में फोल्ड कर दिया है। तो अस्तर तो हमारा रेडी हो चुका है। अब हम इसको कर लेंगे सीधा। सीधा करके इस तरह से इसको पकड़ लेना है। ये देखिए बीच से हमारी लेंथ तो बराबर आ रही होगी, मेज़र भी कर लेंगे अभी। और साइड से देखिए कितनी ज़्यादा लटक रही है नीचे की साइड। ये देखिए एकदम बराबर पकड़ लिया मैंने। नीचे से देखिए कितनी छोटी बड़ी हो रही है। अम्ब्रेला में आपको यही प्रॉब्लम आती है कि लेंथ इतनी छोटी बड़ी हो जाती है, बाद में आप लेसेस वगैरह लगा लेते हैं फिर बहुत प्रॉब्लम आती है। तो इसी को अपन ठीक कर लेते हैं ताकि बाद में ये प्रॉब्लम ना आए। जैसे हमने अभी अस्तर को अलग कर लिया था, ऐसे ये ऊपर वाले फैब्रिक को हम अलग कर लेंगे और अस्तर को यहाँ पर इस तरह से अलग करके रखेंगे। ये देखिए दोनों को इस तरह से अलग कर देना है। अब इन दोनों किनारी को ऐसे मिला देना है आपस में, मिलाकर इस तरह से इसको पकड़ लेंगे और अब इसको यहीं पे ऐसे रख देंगे। इसको अच्छे से हमने जमा कर रख लिया है। अस्तर हमारा ऊपर साइड चला गया है। इसको यहाँ से इस तरह से देखना है, यहाँ से इसको बिल्कुल बराबर से मिला के रखना है इन दोनों फैब्रिक को और नीचे वाले दोनों फैब्रिक को इस तरह से हमने बराबर मिला के यहाँ से इस तरह से रखना है। अब यहाँ से इंची टेप को रख लेंगे और ये देखिए यहाँ से तो हमारी लेंथ एकदम परफेक्ट आ रही है, पर हम थोड़े आगे बढ़ते जाएंगे और चेक करते जाएंगे। यहाँ से देखिए लेंथ हमारी बढ़ती जा रही है। तो हमें 41 इंच का बन के रेडी चाहिए, तो 42 इंच पे निशान लगाते जाएंगे हम। 42 इंच पे कटिंग कर लेंगे तो बन के हमारा 41 इंच आ जाएगा। सेंटर से तो हमारा लगभग ठीक ठाक ही आ रहा है, इतना बड़ा नहीं है। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ से हमारी लंबाई लगभग बराबर आ रही है, यहाँ से तो पूरी बराबर ही आ रही है और वहाँ से बस इतनी सी बड़ी आ रही है क्योंकि वो भी हमने जॉइंट लगाए थे तो थोड़ी सी ऊपर ओवरलैप करके रखा था इसीलिए। और यहाँ से ही हमारा बढ़ रहा है क्योंकि ये वाला हिस्सा ना ओरेब हो गया है, ओरेब की वजह से ये बढ़ जाता है और इसीलिए आप लोगों को दिक्कत आती है। तो हमेशा आप लोग ध्यान रखिए, जब भी आप अम्ब्रेला लहंगा या फिर अम्ब्रेला गाउन फ्रॉक जो भी बनाएं, हमेशा यहाँ बीच वाले हिस्से से कटिंग कर लीजिए। तो अब हम इसकी कटिंग कर देते हैं बराबरी से ताकि ये भी बराबर हो जाए।
तो इसकी हमने कटिंग अब बराबर कर ली है। तो देखिए फ्रेंड्स, अब तो एकदम ठीक ठाक आ रहा है और इसके साथ अगर आप कैन कैन स्कर्ट वेयर करेंगे तो एकदम सही आ जाएगा। तो अब इसको हम फोल्ड कर लेते हैं नीचे से। तो इसको भी हमें एक और ये दो पलटी में फोल्ड कर देना है पूरे घेर को, जैसे हमने अस्तर को फोल्ड किया था। Organza fabric के भी पूरे घेर को हमने फोल्ड कर दिया है। अब इसमें हमें लगानी है लेस। तो एक कॉर्नर से हम लगाना स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले लगाएंगे हम ये वाली लेस। यहीं से हमें बगल में शिफ्ट हो जाना है और यहीं से हमें सेकंड लेस लगाना स्टार्ट कर देना है। आधे इंच का हम इसमें गैप रखेंगे और यहाँ से लगाएंगे। तो हमने दो लेस तो इसमें लगा दी हैं। इसके बाद लगाने वाले हैं हम ये वाली लेस, हमारी नक्की वाली गोटा लेस। तो इसको भी हम थोड़े से दूर लगाएंगे, आधे इंच दूर एक लाइन लगा देंगे। फिर इसके बाद हम एक लेयर और लगा देंगे इसी की यहाँ से। फिर इसके बाद हम एक लेयर और लगाएंगे इतने इतने दूर, आधे आधे इंच का गैप रखेंगे और तीनों में। तीनों हमने गोटा लेस की लेयर्स इसमें लगा दी हैं। तो इसमें टोटल हमारी पांच लेस लगी हैं। पूरा मतलब ये जो लहंगा हमने बनाया है साढ़े चार मीटर कपड़ा हमने इसमें यूज़ किया है, लेकिन इसमें जो घेर आया है वो है साढ़े आठ मीटर, आठ मीटर से ज़्यादा घेर आया है हमारी। तो ये दोनों जो लेस हमने इसमें यूज़ की है तो दोनों मिला के हमारी लगभग सत्रह मीटर इसमें लेस यूज़ हुई है ये वाली, और छोटी छोटी लेयर्स हमने लगाई हैं तो ये भी इतनी यूज़ हुई हैं। तो आपको भी इसी हिसाब से ले लेना है लेस, जितनी भी आप यूज़ करें। तो पूरा लहंगा हमारा बन के रेडी हो गया है।
फ्रेंड्स, वेयर करने के बाद ये कुछ इस टाइप का लग रहा है और इसमें इतना सारा घेर आ गया है। और बाकी ऊपर का जो श्रग है वो जब ये बन जाएगा तो दोनों चीज़ें एक साथ और वेयर करके दिखा देंगे हम आपको। और श्रग की कटिंग और स्टिचिंग का वीडियो का लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे।
सुंदर सा Organza skirt अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करके तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।
चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।